Next question, it says find acceleration of the block A and B as shown in the diagram. So scenario ये है कि आपका एक पुली लगा के एक ब्लॉक तो ऐसे लगा है, दूसरी यहाँ पे ऐसे पुली लगी है और उसके बाद ये ब्लॉक आपका ऐसे है। सो ये आपका ब्लॉक ए, ये आपका ब्लॉक बी, और एक्चुअली ये वन के जी है और ये आपका टू के जी है। और हमें बताना है जब हम इसको रिलीज़ करेंगे तो दोनों का एक्सेलेरेशन क्या होएगा। नाउ एक काम करते हैं, आ, इसका मास एम वन कह लेते हैं, इसका मास एम टू कह लेते हैं। ये टेंशन टी टी टी, यहाँ पे टेंशन आपकी हो जाएगी टू टी, ऑलराइट। और पहले इसका जनरल एक्सप्रेशन निकालते हैं, उसके बाद वैल्यू रख देंगे। नाउ इस केस में आपके एम वन एम टू दो ब्लॉक्स हैं, दोनों का एक्सेलेरेशन अलग अलग होएगा और आपके टेंशन तो तीन वेरिएबल हैं। तो पहले आपकी दो इक्वेशन तो इनके एफ बी डी से आएंगी, तीसरे के लिए आपको कंस्ट्रेंट मोशन चाहिए। सो let us से इस वाले को हम मान लेते हैं कि ये वाला ए वन से नीचे जा रहा है और ये वाला मान लेते हैं आपका ए टू एक्सेलेरेशन से ऊपर जा रहा है, ठीक है। तो इस बार इसको नीचे और इसको ऊपर ऐसा मान लेते हैं या उल्टा कर लेते हैं, ठीक है। सो let us से ये आपका ए टू एक्सेलेरेशन से नीचे आ रहा है और ये आपका ए वन एक्सेलेरेशन से ऊपर जा रहा है। कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, अगर आपने इसको नीचे माना है और ये एक्चुअली ऊपर जा रहा होगा तो साइन अपोजिट आ जाएगा, दैट्स the point. अब यहाँ पे अगर कंस्ट्रेंट मोशन देखेंगे तो ये आगे थ्योरी में हम इसको पढ़ चुके हैं, बट यहाँ पे एक बार फील ले लेते हैं। सो ये अगर एक सेंटीमीटर से नीचे आया है, आपका ए टू ए या बी ब्लॉक है, एक सेंटीमीटर से नीचे आया है, तो ये वाली जो दोनों रस्सियाँ ये आधे आधे सेंटीमीटर से ऊपर जाएंगी। So this will be half centimetre, ठीक है, हाफ सेंटीमीटर ऊपर जाएंगी। तो इसका मतलब ये हो गया कि आपका ए वन जो है, आ, नहीं ए टू जो है, आ, नहीं ए वन जो है that will be equal to, नहीं ए टू जो है that will be equal to twice A one. ये आपकी कंस्ट्रेंट की कंडीशन आ गई। तो बस इसके बाद पहली इक्वेशन ये बन गई आपकी, और उसके बाद अब एफ बी डी बना के इक्वेशन लिख लेते हैं। सो पहले अगर एम वन का इसका आ, हम एफ बी डी बनाएं एम वन, सो इसका एफ बी डी बनेगा, ये आपका ब्लॉक है, नीचे आपका एम वन जी है, ऊपर आपकी टू टी है, और हम इसको कह रहे हैं ए वन एक्सेलेरेशन से ऊपर जा रहे हैं। तो इसकी जो इक्वेशन है उसको आप लिख सकते हैं two T minus M one G will be equal to M one A one. ये आपकी इक्वेशन बन जाएगी। ये लेट से इक्वेशन नंबर टू है। और अगर हम एम टू ब्लॉक का एफ बी डी बनाएंगे, सो एम टू ब्लॉक है, इसका एफ बी डी कुछ ऐसा बनेगा कि ब्लॉक है, नीचे लग रहा है एम टू जी, ऊपर आपकी आ रही है टेंशन टी, और हमने माना है कि नीचे ए टू एक्सेलेरेशन से जा रहा है, तो इसकी इक्वेशन बन जाएगी आपकी M two G minus T will be equal to M two A two. Now यहाँ से अगर ए टू की वैल्यू इंसर्ट कर दें तो ए टू उड़ जाएगा, दो ही वेरिएबल बच जाएंगे आपका टी और ए वन। तो ये इक्वेशन बन जाएगी M two G minus T will be equal to M two multiplied by two A one.
राइट। अब यहाँ पे अगर यहाँ टू टी है, इसकी वैल्यू या तो इंसर्ट कर दो या इस पूरी इक्वेशन को अगर हम टू से मल्टीप्लाई कर दें उसके बाद ऐड कर देंगे तो टू टी अपना उड़ जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा प्रैक्टिस से आ जाएगा ये, ऑलराइट। सो ये बना आपका twice M two G minus two T minus will be equal to four M two A one, ये आपकी इक्वेशन बन गई। Let's call this equation three. अब इन दोनों को जब हम ऐड करेंगे इसको और इसको, तो आपका ये टू टी उड़ जाएगा, जो आपका एक्सप्रेशन बचेगा that will be twice M two G common ले लेंगे, ये दो टर्म बचेंगी, minus M one G will be equal to A one यहाँ पे आ जाएगा, so this will be equal to M one plus four M two, right, multiplied by A one. So आपका इम्प्लाइज ए वन जो है uh, उसकी वैल्यू आ गई twice M two minus M one divided by M one plus four M two G, ये आपका इन जनरल एक्सप्रेशन आ गया। नाउ यहाँ पे अपने को वैल्यू दी हुई है, एम वन वन है और एम टू टू है, बस ये डेटा यहाँ रख देते हैं। सो ये हो गया two multiplied by M two is two minus one divided by one, M one one है ना, हाँ one plus four into two multiplied by G, which implies आपका ए वन है, इसकी वैल्यू आ गई फोर माइनस वन, ये बचा थ्री, नीचे बचा आपका एट प्लस ये nine G, so that will be equal to G by three, ठीक है। सिमिलरली आपका ए टू जो है uh, वो आ जाएगा ट्वाइस ए वन, यानी कि हो जाएगा टू जी बाई थ्री। तो ये आपके दो एक्सेलेरेशन आ गए। सो ये आपके फाइनल acceleration होंगे। नाउ अब यहाँ पे देखना दोनों की वैल्यू जो अपनी आई वो पॉजिटिव आई है। दोनों की वैल्यू पॉजिटिव आने का मतलब ये है कि आपने जो भी इनिशियल साइन कन्वेंशन माना था वो सही माना था, इसका मतलब एग्जैक्ट वो की वही वैल्यू आई है। सो ए वन जो है उसको हमने ऊपर माना था, तो ये वाली acceleration आपकी अपवर्ड्स है, और इसको हमने ए टू को ऑलरेडी नीचे माना था, सो ये आपकी डाउनवर्ड्स है, राइट। सो साइन कन्वेंशन से परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो ये ऑलरेडी आप डाउनवर्ड मान चुके हैं, इसलिए इसकी वैल्यू पॉजिटिव आ रही है। इसको आप अपवर्ड मानते तो माइनस आती या down, I mean other way round, ठीक है। So these will be your final answers.